हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल निटिंग स्टूडियो देखिए फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारी सी और सुन्दर सी बेबी बुटेज लेके आई हूँ और बहुत ही जल्दी बनके आती है तो हम यहाँ पे इसके फंदे डालेंगे सबसे पहले हम ऐसे सिंगल धावा लेंगे जितने हमने फंदे डालने हैं तो मैं यहाँ पे 46 फंदे डालूँगी तो ऐसे इसको एक नोट लगाएंगे और फंदा बना लेंगे और इस फंदे को न ऐसे करेंगे स्लाई और यहां से करेंगे और इसके अंदर से ऐसे डालेंगे फिर से ऐसे करेंगे और यहां से डालेंगे इसको ऐसे डालेंगे फिर यहां से स्लाई डालेंगे इसमें से डाल के ऐसे करेंगे पहले जो टेल वाला धागा है हमारा इसके अंदर से ऐसे श्लाइड डालेंगे और और वरक वाले धागे के अंदर से ऐसे श्लाइड डालेंगे और निकालेंगे फिर ऐसे ही डालेंगे ऐसे ही डालते डालते हम यहाँ पे 46 फंदे डालेंगे ये हमारे सिंगल धागे से फंदे डलेंगे क्योंकि हम जब इसके सिलाई करेंगे तो निच्चे से हमारी किनारी बारिक बन के आएगे तो जब भी आप बेबी बूटिज बनाएंगे निच्चे से तो यहां से हम इसके फंदे सिंगल धागे से ही डालेंगे तो मैं ये फंदे डाल लेती हूँ, देखे फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे 46 फंदे डाल लिए है, अब हम इसको बुनना शुरू करेंगे, तो ये हमारी फर्स्ट रो है, दागा अपनी तरफ करेंगे ऐसे और इसको पूरी को उल्टा बुन लेंगे, ऐसे दागा अपनी तरफ क इसको आपको step by step बनाना बताएंगे, ऐसे इसको पूरी रो को ऐसे उल्टा बुनते जाएंगे, ये हमारी फर्स्ट रो बनके complete हुई, अब आएंगे हम second row पर, तो second row को फिर से ऐसे ही करेंगे, दागा अपनी तरफ करेंगे और पूरी रो को ऐसे उल्टा बनते जाएंगे, ऐसे इसको उल्टा बनते हुए पूरा करेंगे इसको ऐसे उल्टा बना लेंगे तो जैसे हमारी एक धारी बन के आई है ऐसे ही हम इसके अंदर 12 धारियां बनाएंगे यानि 24 सलहियां बनाके इस पार्ट को कम्पलिट करेंगे देखे फ्रेंड्स आपने जब भी जितने भी साइज के बच्चे की बेबी बुटीज बनानी हो इस डिजाइन में तो आप ऐसे फंदे डालके एक सलाइ बुनके उनको ऐसे बच्चे के पैरसे ऐसे डबल करके और मेजर कर लेजिएगा तो साइज एकदम परफेक्ट आएगा तो अब मैं इसको आगे बुन लेती हूँ जैसे हमारी एक धरी आई है ऐसे ही हम बारह धरीया बुन लेंगे दोनों तरफ से उल्टी उल्टी सलाई बनाती जाएगे तो यानि 24 सलाई बना के कम्पलिट करेंगे देखें फ्रेंड्स ये हमारी 12 धरिया बनके complete हुई है एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे 12 इस साइड में हैं और 12 हमारी back साइड में तो 24 सिलाइय बनके complete हुई हैं अब हम इसका आगे का पारट गुर्णा शुरू करेंगे अगर आप इसमें छोटे साइज में बनाएंगे और भी छोटे साइज में बनाएंगे तो यहां पे फंदे कम डालेंगे और ऐसे इनको डालके ऐसे डबल करके बच्चे के पैर से मेजर कर लीजिए एक दम perfect साइज आएगा तो अब हम यहां पे फंदो को bind ओफ करेंगे तो फंदा बुलेंगे इसके उपर वापिस लेंगे और दो का एक करेंगे एक फंदा कम हुआ फिर से दो का एक करेंगे दो फंदे कम हुए फिर से वापिस करेंगे तीन फंदे कम हुए इसको नहीं ज़्यादा लूज बाइंड ओफ करेंगे और नहीं ज़्यादा टाइट करेंगे इसको नोर्मल हाथ से ऐसे ही करते जाएंगे तो यहाँ पे हम ये दस फंदे बाइंड ओफ कर लेंगे ये हमारे दस फंदे बाइंड ओफ हो चुके हैं अब आगे की पूरी रो को उल्टा ही बुढ लेंगे, सभी फंदों को उल्टा बुनते जाएंगे, देखे फ्रेंड्स बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे इसको, और बनने के बाद बहुत ही सुन्दर बेबी बूटेज बन के आएगे, डिजाइन बनाने से पहले, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो पली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि आने वाली वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल सकें, यह हम पू तो यहां पे भी एक फंदा कम बाइंड ओफ करेंगे, यह पूरी रों को उल्टा बुन लेंगे, यह सलाई हमारी कम्पलिट हुई, अब आयेंगे हम बैक साइड में, तो यह हम दस फंदे फिर बाइंड ओफ करेंगे, एक फंदा बुनेंगे, वापिस इसी पर लेंगे, और करेंगे, फिर इसे के उपर डाल लेंगे, फिर दो का एक करेंगे 10 फंदेट रही हमारे56 यहां है यहां पर चौट मेंगे.'' ऐसे इस पूरी रो को उल्टा बुनते हुए कम्प्लेट करेंगे इस पूरी रो को बुन लेंगे यह हमारी पूरी रो बनके कम्प्लेट हुए अब आएंगे सीधी तरफ तो यहाँ पे देखि फ्रांड्स यह सलाई हम पूरी सीधी बनाएंगे इस रो को सीधा बुनते हुए कम्प्लेट करेंगे ऐसे इसको सीधा बुन लेंगे यह हमारे सीधी सलाई बनके कम्प्लेट हुए अब आएंगे हम बैक साइड में तो बैक साइड में इस पूरी रो को हम उल्टा बनाएंगे ऐसे इसको उल्टा बुनते हुए पूरा करेंगे यह हमारे पूरी रो उल्टे बनके कम्प्लिट हुई अब फिर आएंगे हम सीधी तरफ तो देखे फ्रेंट्स यहाँ पे आप धहन दीजिएगा अब हम यहाँ पे जाली डालेंगे जिसके अंदर हम डोली डालेंगे तो यहाँ पे यह फंदा हम सीधा बुनेंगे ऐसे फिर एक फंदा और सीधा बुन लेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इन दो फंदों का एक फंदा जाली डालते हुए बना देगे तो जो हमारा ये दो का एक फंदा घटा है वो जाली डलके बढ़ गया फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर से दो का एक करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे फिर से 2 का एक करेंगे तो हमारे जो फंदा गटेगा वही फंदा हमारा फिर से बट जाएगा हमारे वही 26 फंदे ही रहेंगे ऐसे 2 का 1 करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर से 2 का 1 करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और 2 का 1 करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और 2 का 1 करेंगे अब फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे ऐसे ही बुन देंगे तो दिखें फ्रेंड्स ऐसे हमारे जाली डल जाएगे अब आएंगे बैक साइड में तो बैक साइड में इस पूरी रो को ऐसे उल्टा ही बुनते जाएगे जाली वाले फंदे भी और सीधा फंदा भी इन सभी को उल्टा बुन लेंगे ये हमारी बैक साइड से सलाई बनके कम्प्लेट हुई अब आएंगे सीधी तरह तो देखें फ्रेंड्स ऐसे हमारी ये जाली डल गई अब यहाँ पे एक फंद बोडर बनाएंगे आगे एक फंदा सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पिछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे दागा पीछे करेंगे फिर से फंदा सीधा बनाएंगे दागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा दागा अप पीछे एक फंदा सीधा ऐसे ही करते हैं इस पूरी रो को बुल लेंगे दागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा दागा पिछे यह फंदा सीधा तो यह हमारी border की first row बनके complete हुए अब आएंगे हम back side में तो देखे friends जो फंदा यहां से सीधा है यहां पे उल्टा बनेगा तो यह last का फंदा यहां सीधा था तो यहां पे उल्टा बन जाएगा दागा पिछे करेंगे फिर यह फंदा सीधा दिखाई दिता इसको सीधा बनेगे दागा अपनी तरफ करेंगे यह फंदा उल्टा नजराएगा तो इसको उल्टा बनाएगे दागा पिछे करेंगे यह फंदा सीधा है तो इसको सीधा बनेगे धागा आपनी तरफ करेंगे फिर से एक फंदा उल्टा बुनेंगे धागा पीछे सीधा तो देखे फ्रेंड्स जो फंदा जैसा दिखाई देगा उसको वैसा ही बुल लेंगे देखे फ्रेंड्स यह अब हमारी बौडर की दो सलाईया बन गई है एक शीदी तरफ से एक उल्ट तरफ से तो यह नजराने लगा है एक फंदा उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा तो ऐसा ही बुनते हुए आप इसको जितना भी आपको बौडर चाहिए इसका एक इंच 34 इंच्च्थ का जितना विश्की आप इसका उतना ही लंबा बुर्डर बना सकती है अब मैं इसको आपकु से आगे बना के फिर दिखाते हो मैंधिगे फ्रेंड्स मैं फिर से इसी के उपर लेंगे और दो का एक करेंगे, फिर से इसी के उपर लेंगे और दो का एक करेंगे, ऐसे ही करते हुए इन सभी फंदों को बाइंड ओफ करेंगे, और बैक साइड से बाइंड ओफ करेंगे, तो हमारे ये सीधी तरफ से ऐसे ये किनारी अच्छे से बन के आएगी तो इन सभी फंदों को मैं बाइंड ओफ कर लेते हूँ दो का एक करेंगे फिर से इसी पे लेंगे और दो का एक करेंगे फिर से इसी के उपर लेंगे और दो का एक करेंगे फिर इसी निडल पे लेंगे और दो का एक करेंगे तो देखे फ्रेंट्स ऐसे हमारे सबी फंदे बाइंड ओफ हो चुके है और अब जो ये दागा है इसको थोड़ा सा लंबा काट लेंगे क्योंकि इसी से ही हमने सिलाई करनी है इसको इसके अंदर से निकालेंगे ऐसे और इसको ऐसे थोड़ा सा टाइट कर देंगे मैंने ये धागा थोड़ा सा लंबा काट लिया तो देखे फ्रेंट्स बैक साइड से जब हम इसकी बाइंड ओफ करेंगे तो हमारी ये किनारी बहुत ही अच्छे से बन के आएगी अब हमारी ये बन के तयार है अब इसको ऐसे फोल्ड करेंगे सीधा हिस्सा अंदर की तरफ है उल्टा हिस्सा हमारा बहार की तरफ है अब इसकी यहां से सिलाई करेंगे तो यहां से सिलाई डाल लेंगे एक बार सुई को इस साइड से डाल लेंगे एक बार इस साइड से डाल लेंगे फिर से इसी साइड से डाल लेंगे ऐसे इसको सिलाई करते हुए यहां से यहां तक यहां तक इसके सिलाई कर देंगे देखे फ्रेंट्स अब हमारे इसकी सिलाई कम्पलिट हो गई है और हमारे बहुत ही प्यारी सी यह बेबी बुटीज बन के आई है इसके अंदर हमें यहां पे डोरी डाल देंगे बहुत ही अच्छे से फिटिंग आएगी इसकी पहनाने के बाद तो हमें इसके डोरी बनाएंगे अब और इसके डोरी बनाके यहां से इसमें डोरी डाल देंगे ताकि बच्चे के पैर में से निकलेगी नहीं में सकते कि हैं हैं इसोada हैं यह को डूरी को लगा लगे कि intent करेंगेat तो दिखiksi के क्रोड़ी डालेंगे और यह को अंदर क्रोष्यान डालेंगे और जो इसके जितने भी लंबी डोरी आपको चाहिए ऐसे डोरी बनाके और इसके अंदर डाल लेजिए तो देखे फ्रेंट्स बहुत ही प्यारी बेबे बुटीज बन के आई है हमारी और बनाना इसको बहुत ही आसान है तो देखे फ्रेंट्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो मेरी बुटीज पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो को फ्रेंट्स ग्रूप में शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सबी वीडियोज की नोटिफकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल सके थेंक्यू